नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। Sanskriti IAS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम चर्चा करने वाले हैं अपने इस एपिसोड में ईरान में चल रहे जो राजनीतिक घटनाक्रम है उसी के बारे में एक न्यूज़ आई है। आप देख सकते हैं कि न्यूज़ क्या है। तो हिजाब विरोधी मसूद पजशकियान जो हैं वो अब ईरान के नए राष्ट्रपति नियुक्त होंगे और इसी में ये भी कहा जा रहा है कि आखिर इनके राष्ट्रपति बनने से भारत के लिए क्या इनके मायने हैं। ये दो प्रश्न हैं। प्रश्न क्या कहें, कह सकते हैं कि आने वाले समय में ये देखने को मिलेगा कि आखिर क्या होता है। अगर हम पिछले घटनाक्रम की बात करें तो ईरान में फरवरी माह में वहाँ पर उपचुनाव हुए थे और उन चुनावों में इब्राहिम जो रईसी हैं वो दोबारा ईरान के राष्ट्रपति नियुक्त हुए थे। उसके बाद अगर हम घटनाक्रम की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो रईसी हैं उनको लेकर कई सारे घटनाक्रम हुए, जिसके कारण से जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है उसके धुरी में रईसी रहे थे। दुर्भाग्यवश इसके बाद 19 मई को जो राष्ट्रपति हैं वो कहीं जा रहे थे और उसी दौरान उनका जो हेलीकॉप्टर है वो दुर्घटनाग्रस्त हो गया और उसमें क्या है कि ebrahimraisi की मौत हो गई। उसके बाद से इस पर भी कई सारे प्रश्न उठे कि आखिर ये जो मौत हुई है क्या किसी साजिश के तहत की गई है या कौन सा कारण है। तो ये भी एक काफ़ी चर्चा का विषय था। उसके बाद यहाँ पर चुनाव हुए हैं और फिर क्या है कि अब यहाँ पर दो बड़े दल थे और उनके जो दो बड़े नेता थे, पहले थे कि मसूद पजशकियान और इनके सामने जो प्रमुख दावेदार थे वो थे कट्टरपंथी नेता जलीली। ये दोनों के चुनाव यहाँ पर हुए हैं और ये जो पजशकियान हैं इन्होंने जलीली को हराकर क्या है कि यहाँ पर ईरान में कहें तो अपनी जीत दर्ज की है और अब ये यहाँ के राष्ट्रपति क्या है नियुक्त होंगे। तो ये पूरा न्यूज है। इसके संबंध में ये भी हो सकता है कि कई सारे प्रश्न उठेंगे कि अब क्या ईरान की जो कह सकते हैं कि नीतियां हैं वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे अलग-अलग देशों के स्तर पे जो पहले से चल रही थी क्या वही रहेंगी, क्या वो परिवर्तित होंगी, क्या पहले के जो यहाँ के शासक थे जो प्रमुख थे उन्हीं की तरह पजशकियान भी व्यवहार करेंगे या अपनी नीतियों में परिवर्तन करेंगे। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण अपना देश है, क्योंकि अभी पिछला घटनाक्रम की चर्चा करें तो भारत ने ईरान के साथ कुछ बड़े कह सकते हैं कि समझौते किए हैं। इसमें चाबहार बंदरगाह का भी एक बड़ा समझौता था जिसके संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय जो राजनीति है, जो दबाव है, उसमें भारत को भी कह सकते हैं कि इस दबाव में लाए जाने का प्रयास किया गया। तो एक बड़ा समझौता है। तो उस दृष्टिकोण से भी क्या है कि ईरान में जो भी राजनीतिक उठापटक या जो भी घटनाक्रम चल रहे हैं उस पर भारत की पैनी नज़र बनी हुई है। तो ये सारे प्रश्न हैं, इन पर हम संक्षिप्त रूप से बात करेंगे। चलिए चर्चा में आगे बढ़ते हैं। चर्चा में आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक सूचना है। सूचना क्या है? तो जो sanskriti ias है वो यूपीएससी और स्टेट पीसीएस के लिए बहुत सारे कोर्स जैसे UPSC pre plus mains, UPSC prelims, CSAT course, वैकल्पिक विषय जिसमें इतिहास और भूगोल और अन्य विषय हैं, इसके अलावा निबंध लेखन कार्यक्रम, और यही नहीं जो स्टेट पीसीएस है इसके भी बहुत सारे कोर्स हैं जैसे यूपी पीसीएस फाउंडेशन कोर्स है, आरएस फाउंडेशन कोर्स है, बीपीएससी फाउंडेशन कोर्स है, एमपी पीसीएस फाउंडेशन कोर्स है, यूपी आरओ एआरओ के कोर्स हैं, और यही नहीं एनसीईआरटी कोर्स और एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज भी शामिल है। ये सारे कोर्स जो है वो sanskriti ias संचालित कर रहा है। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है तो इन कोर्स पर क्या है कि अब Sanskriti IAS up to 75% का डिस्काउंट भी प्रदान कर रहा है। तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि एक बड़ा छूट है, बड़ा आप इससे लाभ ले सकते हैं। ये जो छूट है, डिस्काउंट है, ये कब तक वैलिड है ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो ये जो छूट है आप 12 जुलाई तक प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि ये छूट पहले से चल रहा है, 5 से लेकर 12 जुलाई था, 5 आपका निकल चुका है। तो इस आधार पर अगर हम देखें तो अब 12 जुलाई लास्ट डेट है, तब तक आप इस पूरे छूट का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अगर इन कोर्स के बारे में और अधिक आपको जानकारी चाहिए, इस छूट के बारे में और अधिक जानकारी चाहिए, तो ये आपके सामने नीचे नंबर दिया गया है nine five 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 one two four one two four, इस पर आप कॉल कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं, या फिर sanskriti ias की जो वेबसाइट है इस पर भी विजिट कर सकते हैं और इन कोर्स के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं न्यूज। आखिर क्यों चर्चा में है मसूद पजशकियान? क्योंकि आज ये पूरी तरह से क्या है कि आप देखेंगे तो सभी न्यूज़ चैनल्स जितने भी आ, मीडिया के माध्यम हैं वहाँ पर ये चर्चा का विषय बने हुए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे देखें तो इंग्लैंड के जो अभी हाल ही में वहाँ पर ऋषि सुनक आ रहे हैं वो चर्चा में है। तो दूसरी तरफ जो ईरान के नए राष्ट्रपति नियुक्त होने वाले हैं मसूद पजशकियान, ये नेता काफ़ी चर्चा में हैं और अंतर्राष्ट्रीय जो कह सकते हैं कि स्तर पे विभिन्न जो देश हैं, क्योंकि उनसे जो संबंध है इराक के वो अलग-अलग हैं और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो ईरान है और जो इराक है, दोनों के अहम रोल हैं और उसमें जो ईरान है उसका और भी महत्वपूर्ण रोल है। और चूंकि क्या है कि ये संसाधन संपन्न देश है, इसीलिए क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ईरान में चूंकि नए जो राष्ट्रपति नियुक्त होने वाले हैं, तो ये कहा जा रहा है कि अगर इनकी जो नीतियां हैं क्या वो पहले की तरह होंगी, तब तो क्या है कि जो भी संबंध चल रहे थे उस पर उस हद तक कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर ये अपनी पॉलिसीज में चेंजेज करते हैं तो ये जितना अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है वो प्रभावित हो सकती है और इसी कारण से ये पूरा चर्चा का विषय है। अब देखिए, इसमें अगर हम बात करें तो ये कहा जा रहा है कि ये हिजाब विरोधी थे। अगर हम बात करें तो ईरान में जब वहाँ पर इस्लामिक क्रांति हुई थी उसके बाद से क्या है कि वहाँ पर जो हिजाब है उसके बारे में भी डिटेल में हम देख लेंगे, तो उसको क्या है कि यहाँ पर एक कानून के तौर पे लागू कर दिया गया था, यानी महिलाओं को हिजाब पहनना एक तरह से अनिवार्य कर दिया गया था, जिसको लेकर ईरान में बड़े स्तर पे विरोध भी देखने को मिले हैं। कई बार यहाँ पर आंदोलन हुए और यहाँ तक आरोप लगे कि वहाँ पर कई सारी महिलाओं की हत्या पुलिस के द्वारा मार मार कर कर दी गई। तो ये सारे मुद्दे थे। इसके क्या है ये पूरी तरह से ये पुरजोर विरोधक थे, वहाँ पर इन्होंने विरोध किया और ऐसी जो महिलाएं थी जो हिजाब की विरोधी थी उनके ये समर्थक थे, उनके साथ ये हमेशा खड़े थे। इसी कारण से इनको उदारवादी नेता भी कहा जाता है। तो ये महत्वपूर्ण है। ये कहा जा रहा है कि ये ईरान में जो अभी वोट हुआ है वहाँ पर जो इनके प्रतिद्वंदी जलीली थे उनको क्या है कि 30 लाख वोटों से इन्होंने उनको हराया है। और यहाँ पर जो कुल वोट हुए थे उसमें से जो ये यहाँ पर पजशकियान है इनको लगभग एक दशमलव छः चार करोड़ मत प्राप्त हुए थे। बड़े कह सकते हैं कि मत अंतर से लगभग 30 लाख मतों से इन्होंने अपने प्रतिद्वंदी को हराया था। तो इस आधार पर हम देख सकते हैं कि वहाँ इनकी कितनी पॉपुलैरिटी है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ईरान जो देश है वहाँ पर जो कट्टरपंथ है उसका काफ़ी प्रभाव देखने को मिलता है। तो अगर उस दृष्टिकोण से देखें तो इनकी जो भूमिका होगी अब आने वाले समय में ईरान में काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकती है। इनके सामने काफ़ी चुनौतियां भी देखने को मिल सकती हैं। यही सबसे मूल मुद्दा है कि क्या ये पहले के शासकों की तरह जो भी यहाँ पर पहले सत्ता में आए हैं, क्या उन्हीं की तरह अपने जो भी कार्यकाल हैं, जो नीतियां हैं उनको लागू करेंगे या फिर उसमें परिवर्तित करेंगे, और अंतर्राष्ट्रीय जो संबंध है उन पर इनका क्या आगे की कह सकते हैं कि भूमिका होगी, क्या ये कौन से निर्णय लेते हैं, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अगर हम बात कर ले कि यहाँ पर जो मसूद पजशकियान है, थोड़ा सा इनके बारे में व्यक्तिगत परिचय ले लेते हैं कि आखिर ये हैं कौन, क्यों अभी तक हम इनको इतना नहीं जानते थे, लेकिन अब ये एकदम से सेंटर में आ चुके हैं, ये पूरी तरह से क्या है कि पॉपुलर हो चुके हैं। तो अगर हम बात करें कि जो मसूद पजशकियान है, ये कौन है? तो ये ईरान के कह सकते हैं कि रहने वाले हैं और फिलहाल क्या है कि इस बार ईरान में हुए चुनाव में ये विजयी घोषित हुए हैं। अब ये राष्ट्रपति वहाँ के बनने वाले हैं। दूसरी बात करें तो पेशे से क्या है कि ये एक हार्ट सर्जन है, ये एक हृदय शल्य चिकित्सक हैं। यही नहीं, ये क्या है कि एक अनुभवी विधिवेत्ता है, बड़े स्तर के इनको क्या है कह सकते हैं कि विधि का नॉलेज है, इस कारण से भी ये इनकी खास विशेषता है। यही नहीं, अगर हम बात करें तो ईरान में प्रमुख रूप से जो भी हिजाब विरोधी आंदोलन हुए हैं उसमें इन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। वहाँ पर जो भी आंदोलन हुए उसके ये समर्थक रहे हैं। यही नहीं, लंबे समय से जो ईरान में घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय जो सुधार हैं उसके ये समर्थक रहे। वहाँ पर जो भी डोमेस्टिक कह सकते हैं कि एक्टिविटी हुई या उसमें जो भी कह सकते हैं कमियाँ थी, जो भी कह सकते हैं कि घरेलू अपराध हुए उसके ये क्या थे, विरोधी थे, उसके लिए क्या किए जा सकते हैं कार्य, उस पर इन्होंने काम किया। यही नहीं, ईरान के जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है उसमें भी इनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका रही है, क्योंकि इन्होंने ईरान के संदर्भ में जो भी घरेलू अंतर्राष्ट्रीय जो सुधार हुए हैं उसके ये प्रबल समर्थक रहे। तो इसीलिए आगे ये देखा जा रहा है, चूँकि इनके जो कार्य हैं वो काफ़ी सराहनीय रहे हैं, इस दृष्टिकोण से अब ईरान में इनकी जो भूमिका होगी वो पहले से काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाएगी। यही नहीं, इनको मध्यम व्यवहारवादी या सुधारवादी नीति को लागू करने वाले व्यक्ति के रूप में भी देखा जाता है। इसलिए ये भी कहा जा रहा है कि अब आने वाले समय में ईरान में व्यवहारवादी और सुधारवादी जो नीतियां होंगी उनको बड़े स्तर पे लागू किया जा सकता है, जिसका प्रभाव वहां पर कह सकते हैं कि घरेलू स्तर या फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भी देखने को मिल सकता है। यही नहीं, इनकी एक खास विशेषता है कि जब 1980 में इराक और ईरान के बीच में युद्ध चल रहा था, उस दौरान युद्ध में भी इनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका थी। ईरान के तरफ से इस युद्ध में जो कह सकते हैं कि प्रारंभिक मोर्चे के तौर पे जो चिकित्सक दलों की तैनाती हो रही थी उसके ये प्रमुख थे। इन्हीं के मार्गदर्शक में इन चिकित्सक दलों की तैनाती की जा रही थी। और यही नहीं, ईरान में कई बार ये स्वास्थ्य मंत्री और अन्य जो मंत्री पद हैं उनको भी इन्होंने सुशोभित किया है। इनका जो अनुभव है वो काफ़ी पुराना है, काफ़ी पहले से ये राजनीति में सुधार आंदोलनों में वहाँ पर बहुत सारे ऐसे जो सुधारवादी कार्यक्रम हुए हैं उसके ये मेंबर रह चुके हैं, उसके ये समर्थक रह चुके हैं। और यही नहीं, ये एक प्रमुख कुरान के शिक्षक हैं। तो ये भी महत्वपूर्ण है कि ऐसा नहीं है कि इनका इस्लाम से पूरी तरह से जुड़ाव नहीं है। ये ऐसा तो नहीं कि पश्चिमी कह सकते हैं सभ्यता से के समर्थक हैं, तो ऐसा नहीं, ये कुरान के एक प्रमुख शिक्षक हैं। और जो बलागा आप देखेंगे, जो बलागा होता है बलागा क्या है? तो जो शिया मुसलमान है उनका ये एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। जो बलागा है ये शिया मुसलमानों का एक ग्रंथ है, इसके ये पाठक भी बताए जाते हैं। यही नहीं, ये क्या है कि अगर वहाँ पर देखें तो जो ईरान है यहाँ पर चुनाव से पहले जो भी भाषण हुए हैं, आंदोलन हुए, वहाँ पर इन्होंने सुधारों को प्रमुख रूप से लागू करने की बात कही है, जिसमें एक महत्वपूर्ण इनका जो सुधार कह सकते हैं कि आधार है वो है हिजाब। इन्होंने हिजाब को हटाने पर बल दिया है और इन्होंने ये भी कहा है कि यदि वो सत्ता में आते हैं तो हिजाब में जो लागू किया गया कानून है उसको अनिवार्य नहीं रहने देंगे। तो ये एक महत्वपूर्ण है। यही नहीं, किसी प्रकार के मॉरल पुलिसिंग के खिलाफ इनका कह सकते हैं कि अवधारणा है। और ये भी बात है कि इनका जो चुनाव था उसमें जो हिजाब है वो एक महत्वपूर्ण मुद्दा बना हुआ था। तो ये इनके बारे में बेसिक जानकारी है कि आखिर जो मसूद पजशकियान है वो है कौन। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि आखिर ईरान में जो यहाँ पर ये पूरा चुनाव हुआ, यहाँ पर जो हिजाब है, जो एक तरह से पहनावा है, यहाँ पर कहें तो इस्लामिक क्रांति के बाद पूरी तरह से कानून के रूप में लागू हुआ, वो मुद्दा क्यों बना हुआ है? तो देखिए, उन्नीस सौ उन्यासी में ईरान में इस्लामिक क्रांति हुई, उसके बाद से ईरान में हिजाब को पूरी तरह से अनिवार्य कर दिया गया, एक कानून के तौर पे लागू किया गया। यदि इसका कोई उल्लंघन करता है तो उसको सज़ा भी मिल सकती है। लेकिन कानून बनने के बाद ईरान में बड़े स्तर पे जो यहाँ की महिलाएं हैं उन्होंने इसका विरोध किया और कई बड़े आंदोलन हुए, विरोध हुए और वहाँ पर पुलिस और आम नागरिकों के बीच में झड़पें हुई। यही नहीं, इसमें एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम देखने को मिलता है जिसमें 22 साल की जो महसा अमीनी है, इनकी क्या है कि हिंसक प्रदर्शन में पुलिस के द्वारा कह सकते हैं कि प्रताड़ना के बाद इनकी मौत हो जाती है और ये जो पूरा मामला है ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक पहुंचता है। ये कहा जाता है कि ईरान में इस इस्लामिक कानून के अंतर्गत हिजाब की कह सकते हैं आड़ में यहाँ पर जो भी महिलाएं हैं इनके ऊपर प्रताड़ना दी गई और इसी दौरान क्या है कि एक घटना जो महसा अमीनी की है उनकी मौत हो गई। तब से क्या है कि ये जो पूरा मुद्दा है ये काफ़ी चर्चा में बना रहा और तब से जो राजनीतिक हलके हैं वहाँ भी ये एक महत्वपूर्ण मुद्दा है। और अभी हाल में जो चुनाव हुआ है उसमें चूंकि क्या है कि जो पजशकियान थे, मसूद पजशकियान, ये पहले से क्या है कि जो हिजाब है उसके विरोधी थे। उनका ये कहना था कि इसे कानून के अंतर्गत नहीं रखना चाहिए, ये स्वेच्छा है किसी व्यक्ति की कि वो हिजाब पहनता है या नहीं पहनता है, वो उसकी अपनी स्वैच्छिक कह सकते हैं कि इच्छा है, वो अगर चाहता है तो पहने, नहीं चाहता है तो न पहने। तो इस आधार पर क्या है कि इस बार ये जो मुद्दा था, क्योंकि इसमें उनके सामने जो बड़ी पार्टी के प्रतिद्वंदी थे जो जलीली थे वो कट्टरपंथ से आते हैं और इस कारण से क्या था कि यहाँ पर दो बड़े दल, जो कि एक कट्टरपंथ से संबंधित था और दूसरा क्या है कि सुधारवादी कह सकते हैं कि पक्ष से था, दोनों के बीच में लड़ाई थी। और इस बार क्या है कि सुधारवादी या जो व्यवहारवादी है, जो कह सकते हैं कि विकासात्मक सोच वाला है, उसकी जीत हुई है। इस कारण से ये मुद्दा काफ़ी चर्चा में बना हुआ था और आने वाले समय में ये भी देखा जाएगा कि जो मसूद पजशकियान है इस पे क्या आगे कह सकते हैं कि वो निर्णय लेते हैं, क्या करते हैं, ये महत्वपूर्ण बात है। इसके अलावा अगर बात करें कि भारत के लिए जो अभी ये चुनाव हुआ है और इसमें जीत कर जो नए राष्ट्रपति नियुक्त होने जा रहे हैं मसूद पजशकियान, तो इस चुनाव का और जो राष्ट्रपति नियुक्त हो रहे हैं इसका भारत के लिए क्या मायने हैं, यानी जो Masoud Pezeshkian set to become Iran president, what it means for India, Bharat के लिए इनकी क्या विशेषता है, क्या अहमियत है, क्या कुछ बड़े बदलाव हो सकते हैं और आने वाले समय में क्या ये इनके जो संबंध है, इनकी जो सोच है वो भारत के लिए कुछ बड़े निर्णय ला सकती है। और चूंकि पहले ही, कुछ समय पहले ही भारत ने ईरान के साथ कई बड़े समझौते किए हैं, जिसमें एक बड़ा समझौता है चाबहार बंदरगाह का, जो कि क्या है कि बड़े निवेश के साथ भारत वहां पर उपस्थिति अपनी दर्ज करा रहा है। और इसके द्वारा क्या है कि जो भारत है वो पाकिस्तान को टच किए बिना, यानी पाकिस्तान के क्षेत्र में गए बिना, सीधे क्या है कि पश्चिम एशिया में अपना जो पहुंच मार्ग है और फिर वहां से क्या है कि अफगानिस्तान और जो यूरोप है वहां तक अपना एक रूट विकसित करना चाह रहा है, ताकि आने वाले समय में जो भी कह सकते हैं कि इंटरनेशनल ट्रेड है, अंतर्राष्ट्रीय जो व्यापार है, या कहें तो जो इस पूरे क्षेत्र में जो अपनी मजबूती है, या फिर कहें तो हिंद महासागर जो पूरा क्षेत्र है वहाँ मजबूती से भारत क्या कर सके कि अपनी उपस्थिति दर्ज करा सके। तो इस दृष्टिकोण से देखें तो ईरान का एक महत्वपूर्ण अहम रोल होगा, क्योंकि अब क्या है कि यहाँ पर नए राष्ट्रपति नियुक्त हो रहे हैं और पूरा जो राजनीतिक क्रम है वो बदल जाएगा। तो अब देखना है कि आने वाले समय में इसके प्रभाव क्या देखने को मिलते हैं। दूसरी अगर हम बात करें, पहले हमने बताया कि यहाँ पर जो चाबहार बंदरगाह है इसके दो कह सकते हैं कि वर्ग हैं, यानी कि दो पार्ट में ये बंदरगाह है। इसके पहला जो शाहिद बेहेश्ती पोर्ट है, इसी के लिए भारत ने मूल रूप से समझौता किया है और यहाँ पर बड़ा निवेश भारत करने जा रहा है। पहले हमने बताया कि यहाँ पर कई सारे विकासात्मक कार्य भी भारत कर रहा है। यही नहीं, इसका जो मुख्य कह सकते हैं कि ध्येय है भारत का, वो क्या है कि एक पारगमन बिंदु बनाना, यानी पहले हमने बताया कि भारत से सीधे क्या है कि ईरान जाना, ईरान से पश्चिमी यूरोप या पश्चिम एशिया के जो विभिन्न देश हैं और यूरोप और इसी इसी रूट से क्या है कि अफगानिस्तान को जोड़ना भारत का एक महत्वपूर्ण कार्य है। यानी ये एक बड़ा कह सकते हैं समझौता है, एक बड़ा रूट बन रहा है। यही नहीं, यहाँ पर ईरान में बुनियादी जो ढांचा है उससे संबंधित कई सारी परियोजनाएं भारत संचालित कर रहा है, जिसके लिए 250 मिलियन डॉलर ऋण सुविधा भी पेशकश किया। तो आप देख सकते हैं कि भारत कितने स्तर पे, बड़े स्तर पे ईरान में निवेश कर रहा है। इस कारण से अगर हम देखें तो ईरान भारत के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है और आने वाले समय में जो भी यहाँ पर राजनीतिक बड़े निर्णय लिए जाएंगे उसका प्रभाव भारत और ईरान के संबंधों पर भी पड़ेगा। अगर हम बात करें तो जो ईरान है ये क्या है, तो ये पेट्रोलियम या प्राकृतिक गैस संसाधन से परिपूर्ण देश है। और अभी हाल के घटनाक्रम की बात करें तो ईरान पर जो पश्चिमी देश हैं इनके द्वारा कई सारे प्रतिबंध लगाए गए और इस कारण से क्या है कि यहाँ पर पश्चिम एशिया के जो महत्वपूर्ण ऑयल या कहें प्राकृतिक गैस संपन्न जो राष्ट्र हैं वो क्या है कि अब इन तेल जो उत्पादक देश हैं ये इन तेलों के जो मूल्य हैं उनको बढ़ा रहे हैं और इसके कारण क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो पेट्रोलियम है इसके मूल्य में वृद्धि देखने को मिल सकती है। और चूंकि भारत क्या है कि मूल रूप से बाहर से जो तेल आयात किया जाता है उसी पर आश्रित है, इस कारण से भारत क्या है कि ये लगातार कह सकते हैं कि तलाश कर रहा है कि कहाँ से उसे सस्ते दरों पे जो प्राकृतिक संसाधन है जैसे कि प्राकृतिक गैस है, ऑयल है, उसको वो प्राप्त कर सके। तो इस दृष्टिकोण से क्या है कि ईरान भारत के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। और यही कारण है कि जब भी पश्चिमी जो एशियन जो कंट्री है जिसमें ईरान भी शामिल है, इन पर जब पश्चिमी देश जो हैं जैसे यूएसए है, जब ये अपने प्रतिबंध लगाए हैं उस दौर में भी भारत ने, जैसे ईरान की ही बात करें तो इनसे अपने संबंध को बदला नहीं है। जैसे अभी हाल ही में जब यूएसए के द्वारा ईरान पर प्रतिबंध लगाए गए उससे ठीक पहले ही क्या है कि ये समझौता हुआ है और उसके बाद भारत ने स्पष्ट कहा, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय जो मीडिया है उसमें ये खबर आने लगी कि कहीं यूएसए के दबाव में भारत और ईरान के बीच में जो चाबहार बंदरगाह का समझौता हुआ है कहीं वो खटाई में तो नहीं पड़ जाएगा। और इस कारण से सीधे भारत के जो विदेश मंत्री एस जयशंकर हैं उन्होंने स्पष्ट किया था कि इस समझौते पर इस प्रकार के किसी भी गतिविधि का या यूएसए के किसी भी प्रतिबंध का प्रभाव नहीं पड़ेगा। हम पूरी तरह से यूएसए को समझा ले जाएंगे कि जो हमारा ये समझौता हुआ है ये पूरी तरह से विकासात्मक कार्यों को ध्यान में रखते हुए किया गया है। इसका कोई भी इस प्रकार का संबंध नहीं है जिससे अंतर्राष्ट्रीय जगत में किसी खास संबंधों पर प्रभाव पड़े। तो इस तरह क्या है कि भारत के जो संबंध हैं इनसे पहले से ही अच्छे रहे हैं और आने वाले समय में भी चूंकि भारत की ज़रूरत है ऐसे जो संसाधन संपन्न देश हैं उनसे अपने संबंध को मजबूती से बनाना। अब देखें, इसमें एक दूसरा भी बिंदु है, क्योंकि जो इजराइल है, ईरान है, ये आपस के नज़दीकी देश हैं और पहले तो इनके बीच में जो संबंध था वो अच्छे थे, लेकिन लगभग नाइनटीन सेवेंटी नाइन के बाद यहाँ पर क्या है कि जो राजनीतिक घटनाक्रम हुए, जैसे ईरान की बात करें तो यहाँ पर राजनीतिक उठापटक हुआ और यहाँ पर सत्ता परिवर्तन हुआ। उसके बाद क्या है कि ईरान की जो विचारधारा थी वो इजराइल के खिलाफ हो गई और तब से इन दोनों देशों के बीच में कह सकते हैं कि एक तरह से विरोधाभास देखने को मिला है और कई सारी नीतियों पे कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इनके बीच में विवाद है और इसको लेकर कह सकते हैं कि कई सारे ऐसे मुद्दे हैं जो अभी भी सुलझे नहीं हैं। और इसी में क्या है कि जो भारत है वो क्या कर सकता है कि इसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका भी निभा सकता है। जैसे अगर बात करें तो भारत के जो संबंध है वो इजराइल से भी बेहतर हैं, ईरान से भी बेहतर हैं, तो हो सकता है कि इन देशों के बीच में जो भी मसले हैं उनको सुलझाने में भारत एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है, या फिर इनके बीच में जो संबंध है वो क्या है कि पहले से और बेहतर हो सके। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इसमें भी अगर बात करें कि थोड़ा सा कि जो ईरान है तो इसकी भौगोलिक अवस्थिति भी आपको समझनी चाहिए कि आखिर जो ईरान है ये कहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो ये देखिए, ये आपका पश्चिमी एशिया है और इसी में ये ईरान आपको देखने को मिलेगा। तो ये देखिए आपका प्यारा देश भारत है और इसके अगर हम बात करें तो उत्तर पश्चिम में बढ़ेंगे तो ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान होते हुए यहाँ पर ईरान आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पर पर्शियन गल्फ आपको देखने को मिलता है। और यही क्या है कि ये आपका ईरान है, इसी की मौजूदगी या इसके बारे में आज हम चर्चा कर रहे हैं। तो ये इसकी जो भौगोलिक अवस्थिति है ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। ये आपको बताना पड़ सकता है या आपके प्रश्न जो बन सकते हैं कि आखिर जो ईरान है इसके आसपास कौन से इसके पड़ोसी देश हैं। तो आप देख सकते हैं इसको, अगर आप देखेंगे तो इधर देखिए तो आपको पाकिस्तान, अफगानिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ये सारे क्या है कि इसके पड़ोसी देश हैं। अगर इसी को आप बड़े मैप पे देखेंगे तो देखिए ये क्या है कि ईरान का बड़ा मैप है और यहाँ से आप देख सकते हैं कि कौन से इसके पड़ोसी देश हैं। तो पहला हो गया आपका पाकिस्तान, दूसरा आप देखिए अफगानिस्तान, तीसरा तुर्कमेनिस्तान। इधर आएंगे तो आपको अजरबैजान देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको आर्मेनिया, यहीं आप अजरबैजान देख रहे हैं, फिर तुर्की है, इधर आएंगे तो इराक है, फिर सऊदी अरब है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण देश हैं जिनकी सीमाएं क्या है कि ईरान से लगती हैं। यही नहीं, अगर यहाँ के फिजिकल रिलीफ की बात करें तो कुछ महत्वपूर्ण पर्वत आपको देखने को मिलेंगे। इधर आप आएंगे तो देखिए इसके उत्तरी भाग में आपको एल्ब्रुज पर्वत देखने को मिलेगा। इसका जो विस्तार है ये पश्चिम से पूरब है। और इसके पश्चिमी भाग में आएंगे तो पश्चिमी भाग में तट से दूर यानी कि इसके कह सकते हैं बाउंड्री लाइन से थोड़ा सा और पूरब की तरफ आएंगे तो यहाँ पर जगरोस पर्वत आपको देखने को मिलेगा। यही नहीं, यहाँ पर कुछ बड़े कह सकते हैं कि मरुस्थल भी आपको देखने को मिल सकते हैं। जैसे ये देखिए एक बड़ा मरुस्थल है दस्ते लूट, और यहाँ पर दस्ते कबीर देखने को मिलेगा। यही नहीं, जो एल्ब्रुज पर्वत है इसकी जो सर्वोच्च चोटी है वो माउंट दामवंद है, ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। यही नहीं, यहाँ पर जो बड़े जलीय क्षेत्र है इनकी उपस्थिति भी आपसे पूछी जाती है। जैसे देखिए ऊपर इसके उत्तर में आएंगे तो यहाँ पर कैस्पियन सागर आपको देखने को मिलेगा और इसके दक्षिण में आएंगे तो यहाँ पर पर्शियन गल्फ देखने को मिलेगा। यही नहीं, एक चीज़ और भी आपसे पूछी जा सकती है, यहीं पर आपको स्टेट ऑफ हार्मुज देखने को मिलता है, जो कि क्या है कि गल्फ ऑफ जो ओमान है उसको पर्शियन गल्फ से जोड़ने का काम करता है। तो ये भी तथ्य आपके लिए महत्वपूर्ण है। बहुत सारे इंफॉर्मेशन है, उतना हमको नहीं देखना है, हमने पहले न्यूज़ को देख लिया, वो हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अब देखिए इसमें एक दो इन्फॉर्मेशन और देख लेते हैं। जैसे अगर हम बात करें कि आखिर जो हिजाब है वो है क्या, तो देखिए मॉडर्न इस्लाम में हिजाब का मतलब क्या है, एक पर्दे से लगाया जाता है, ठीक है। वही कुरान की अगर हम बात करें तो कुरान में हिजाब का जो संबंध है वो कपड़े से नहीं बल्कि इसे एक पर्दे के तौर पे बताया गया है। इस्लाम में कहा गया है कि औरतों और आदमियों के बीच में एक पर्दा यानी हिजाब होना चाहिए, ठीक है। तो ये एक बात कही गई है। दूसरी अगर बात करें कि हिजाबी होने का मतलब क्या होता है, तो एक मुस्लिम महिला जो हिजाब जैसे सिर को ढकने की धार्मिक प्रथा का पालन करती है, यानी कि अगर बात करें तो एक मुस्लिम महिला जो हिजाब का पालन करती है, सरल शब्दों में बात करें तो हिजाबी महिला जो होती है वो एक पर्दा अपने शरीर पे लगाती है, ढकती है, वही क्या है कि वो हिजाबी महिला कहलाती है। यही नहीं, 1970 के दशक में दुनिया भर में हिजाब का प्रयोग काफ़ी तेज़ी से बढ़ा, इसका जो प्रचलन है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ा। और इसके बाद जैसा कि हमने बताया कि 1979 के बाद या 80 के आसपास ईरान में इसको पूरी तरह से कानूनी कह सकते हैं कि स्थिति दे दी गई, वहाँ इसको पूरी तरह से एक कानून बनाकर लागू कर दिया गया और ये महिलाओं के लिए अनिवार्य हो गया। दूसरी अगर बात करें तो धार्मिक जो परिधान है इन पर कई वर्षों तक अनौपचारिक प्रतिबंध लगाने के बाद ताजिकिस्तान की सरकार ने इसको क्या है, इस अनिवार्यता को पूरी तरह से हटा दिया, यानी जो प्रतिबंध था वो हटा लिया। तो इस मामले में जो ताजिकिस्तान सरकार है वो एक अलग कह सकते हैं स्तर पे है, उन्होंने इस प्रकार के किसी भी हिजाब की अनिवार्यता को पूरी तरह से समाप्त कर दिया है। अब देखिए इसमें एक और महत्वपूर्ण बात है कि आखिर हिजाब पहनने का फायदा क्या हो सकता है।
तो देखिए, हिजाब से ज़्यादा सुरक्षित मास्क और कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि ये तब कहा जा रहा है जब कोरोना काल आया, उस दौरान सामान्य तौर पे सबके लिए जो मास्क है वो अनिवार्य हो गया ताकि संक्रमण न फैले। तो देखिए, प्रदूषण और वायरस दोनों से जो हिजाब है वो हमारी सुरक्षा कर सकता है, या फिर कहें तो इस प्रकार की जो स्थिति है जहां पर महिलाओं के लिए संक्रमण या संक्रमण की स्थिति हो सकती है, वहाँ पर हिजाब उनके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। तो ये एक बात कही गई है कि इसका एक सकारात्मक पहलू भी हो सकता है। अब इसमें एक और बात है जिसको लेकर लोगों के बीच में कन्फ्यूजन होता है कि जो हिजाब है, नकाब है, जो बुर्का है, ये सब एक ही होता है। तो ये एक नहीं होता है, कुछ इनमें मूल अंतर है। जैसे अगर बात करें पहले हिजाब की, तो जो हिजाब है इसमें सिर, कान, गले को कवर किया जाता है। आप देख सकते हैं इस इमेज में क्या है कि जो हेड है पूरा सिर है, गला है, जो कान है वो कपड़े से ढका हुआ। जो पर्दे की बात कही गई है वो यही कही गई है। यदि ये थोड़ा बड़ा हो जाता है, कंधों तक हो जाता है, तो इसी को क्या है कि हम क्या बोल देते हैं कि अब ये नकाब हो गया। और इसमें क्या है कि ये आपकी आंखें खुली होती हैं, यानी कि जो नकाब है इसमें सिर, कान, गला, कंधा, छाती के साथ क्या है कि चेहरा भी कुछ खास तरह से ढका होता है, आंखें खुली होती हैं। और इसमें अगर हम बात करें तो जो ऊपर का हिस्सा है वो ढका होता है, केवल आंखें इसमें खुली होती है। वहीं अगर हम बात करें कि आखिर बुर्का क्या होता है, तो बुर्का क्या है कि काले लबादे जैसे पोशाक को बुर्का कहते हैं, जबकि जो बुर्का है ये नकाब का ही अगला स्तर है। इसमें आप देख सकते हैं कि आंखों के ऊपर एक जालीदार कपड़ा लगा होता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं कि ये बुर्का है। तो देखिए, तीनों में ये सामान्य तौर पे अंतर आपको जानने चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन एक व्यवहारिक स्तर पे आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए। तो आज के इस एपिसोड में हमने चर्चा कर ली कि जो अभी ईरान में नए राष्ट्रपति नियुक्त होने जा रहे हैं कौन, तो मसूद पजशकियान। आने वाले समय में कौन से इनके निर्णय होंगे जो अंतर्राष्ट्रीय जगत में महत्वपूर्ण होंगे, भारत के लिए इनका क्या महत्व है, और आने वाले समय में यहाँ पर कौन से राजनीतिक कह सकते हैं कि गतिविधियाँ होंगी जिसका प्रभाव हमें देखने को मिल सकता है, और जो भी इससे जुड़ी हुई छोटी बड़ी बातें थी उन पर भी हमने चर्चा की। तो आज के इस एपिसोड में इतना ही। आपको आज का एपिसोड कैसा लगा, आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। तो आज आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।